हलो फ्रेंट्स, वेलकम बैक टू माई चैनल, फ्रेंट्स इस वीडियो में मैं आपके साथ सेर करूंगी फूल को भी की बड़ी की सबजी कैसे बनाते हैं, तो आए वीडियो को शुरू करते हैं, कराही में डालेंगे एक बड़ा चमस सरसो का तेल और उसको गरम कर लेंगे, फूल को भी की जो बड़ी है इसमें डाल करके थोड़ी दर इसको फ्राइ कर लेंगे, बड़ी को लो टू मिडियम फ्लेंपर अच्छी तरह से इस तरह से चला चला के भूल लेंगे, ये देखिए इसका कलर भी देखने से कितना आच्छा हो गया है, चली अब इसको निकाल लेते हैं शेम कड़ाही में डालेंगे एक चमै सिर्फो का तेल और फिर से इसको गरम करेंगे थार के में डालेंगे पंच 200 आप सकते हैं ये इसको डाला देंगे और तरकने देंगे एक शेक सकते हैं 15-दे धे रहा दें doit करें दना ठीअ कर ये तड़के में अच्छा सा कलर आ गया है तड़का हमारा अब तयार हो गया है इसी समय डालेंगे एक चमच अतरफ और लहसन का पेस्ट और इसको भी चला चला के गोर्डिन ब्राउन होने तक भूल लेंगे और ये देखिए, लासन में भी अच्छा सा कलर आ गया है, दो प्याज को मैंने इस तरह से बारिक काट करके रखा था, इसको भी इसमें इसी समय डाल देंगे अब गर्ज के फ्लेम को हाई कर देंगे और प्याज को इस तरह से चला-चला के भून लेंगे तीन से चार हरी मिर्च को मैंने बारिक काट करके डाला है इसमें, प्याज के साथ भी इसको भून लेंगे स्वात के हिसाब से डालेंगे नमक, नमक डालने से क्या होता है कि प्याज बहुत जल्दी सौप्ट हो जाता है और भूल के तयार हो जाता है यह देखिए, अच्छा सा कलर प्याज में आ गया है adesso डालेंगे इसमें आलू, तो दो मीडियम साइज के आलू को मैंने इस तरह से बारिक काट करके रखा है इसको भी इसमें डाल करके थोड़ी दिर भूनेंगे थोड़ा दिर आलू को भूनने के बाद डालेंगे इसमें टमाटर तो एक बड़े साइज के टमाटर को मैंने बारिक काट करके रखा था उसको भी इसमें डाल करके ठक के थोड़ी दिर पकाएंगे और ये देखिए फ्रेंट्स, थोड़ी देरे पकाने के बाद टमाटर भी सौप्ट होने लगा है सुखे मसाले में डालेंगे एक छोटा चमज हल्दी पावडर एक छोटा चमज धनिया पावडर आधा छोटा चमज डालेंगे जीरा पावडर quarter छोटा चमच काली मिर्च का पाउडर एक छोटा चमच डालेंगे इसमें सबजी भाजी मसाला आधा छोटा चमच डालेंगे गरम मसाला आधा छोटा चमच लाल मिर्च पाउडर और आधा छोटा चमच डालेंगे इसमें मिक्स मसाला इससे इसका टेस्क बहुत अच्छा होता है सबजी में मसाले को अच्छे से मिला देंगे और इसको ढख के दूसे 3 मिनट तक लो मेडियम फ्लेम पर पकाएंगे धाकि जो इसमें का टमाटर है वो अच्छे से सौप्ट हो जाए 2-3 मिनट हो गया है लो फ्लेम पर मैंने इसको पकाया है और यह देखिए अच्छा सा सबजी पक के तयार हो गया है इसका जो मसाला है एकदम इसमें घुल मिल गया है ऐसा ही मसाला तयार करना है हमको अब डालेंगे इसमें पानी और पानी को डाल करके उबाल लेंगे पानी थोड़ा समय ने इसमें ज़्यादा डाला है क्योंकि बड़ी जो है पानी को खिच लेती है और सब्जी जो है बाद में ट्राई हो जाती है मसाले में अच्छा से उबाल आ गया है बस इतना ही हमको मसाला को पकाना है अब इसी समय डाल देंगे बड़ी और बड़ी टाकल के 4-5 मिनट तक इसको पकाएंगे गैस के फ्लेम को इस समय लो मीडियम कर देंगे और धीरे धीरे सबजी को पकने देंगे चार से पांच मिनट हो गया है और सबजी देखिए पक के तयार हो गई है इससे जदा आप सबजी को नहीं पकाना है थोड़ा सा ग्रेवी हमें इसमें रखना पड़ेगा क्योंकि बाद में सबजी सुखी हो जाती है ये देखिए बड़ी भी एकदम से अच्छे से पक गई है चलिए अब गयस के फ्लेम को बंद कर देते हैं इस सबजी को आप गर्मा गरम चपाती के साथ सर्थ करें ये बहुत अच्छा लगेगा आप इस सबजी को एक बार चरूर ट्राई करें बड़ी तो हम अलग-अलग तरह से बनाते हैं लेकिन इस तरह से फूल गोभी की करके आप चरूर खाये ये आपको बहुत पसंद आएगा इस बड़ी को बनाने के बार आप पांच से छे महिना तक इस्टोर करके रख सकते हैं फ्रेंड्स यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो आप मेरे वीडियो को लाइक करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ये करेंगा मेरे ज हैं अ येंड्सा अज़्द पस्बूंद आपको लाइफ झाल